हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक और फैंटेसी प्रीव्यू में। मुकाबला है डॉल्फिन्स वर्सेस NWD के बीच एंड ये गेम खेला जाएगा at the Kingsmead at Durban. यहाँ पे एक मुकाबला पहले ऑलरेडी हो चुका था बट वो रेन आउट हो गया था, सिर्फ पाँच से छह ओवर्स ही हुए थे, बट वेदर थोड़ा बेटर दिख रहा है इस मुकाबले के लिए। विन प्रेडिक्शन मेरा I think Dolphins obviously favourites है इस मुकाबले को जीतने के लिए, इवन दो NWD यहाँ पे एक क्लोज फाइट दे सकते हैं। 60% मिनी जीएल्स एंड 40% स्मॉल लीग्स, यही होना चाहिए आपका अप्रोच इस मुकाबले के लिए। एंड आप जा सकते हो with 40 to 50% of your regular investment as domestic match है तो थोड़ी बहुत अनसर्टेनिटी हो सकती है। स्मॉल लीग्स आप खेल सकते हो MyMaster11 पे and mini GLs on Dream11 या MyFab11 apps के लिंक्स है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। एंड उसके अलावा don't forget to join us at the rate fantasycricpro. जो भी फाइनल टीम्स अपडेट्स जो भी होगा सब आपको अपडेट्स वहीं पे मिल जाएंगे। एंड रिमेंबर कि यही यूजर नेम से ज्वाइन होइएगा, ना ही कोई फेक चैनल से। दोनों ये जो Twitter एंड टेलीग्राम का लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो कोशिश करके लिंक से ही जुड़ेगा एंड फेक चैनल से दूर रहिएगा। तो ये रहे आज के प्रीव्यू के स्टार्ट। अब चलते हैं आज के वेदर रिपोर्ट की तरफ, जो जैसे मैंने कहा सनी वेदर है एंड हम एक पूरा मुकाबला एक्सपेक्ट कर रहे हैं एट the Kingsmead. And उसके अलावा कैसी होगी यहाँ की पिच, ये है सबसे क्रूशियल फैक्टर, तो चलते हैं उस चीज की तरफ। तो यहाँ पे आपको दिख रही है Pitch Report. वैसे यहाँ पे दो टाइप की पिचेस होती हैं, एक जहाँ पे अच्छा खासा पेस एंड बाउंस होता है जो रन स्कोरिंग के लिए अच्छी होती है, दूसरी एक ऐसी पिच है जो थोड़ी सी स्लो है एंड स्पिन को एड करती है। हमने ये देखा था during the South Africa T twenty, but जो रिसेंट यहाँ पे गेम्स देखे थे हमने ऑस्ट्रेलिया वर्सेस साउथ अफ्रीका वाले, वहां पे थे अच्छे बैटिंग ट्रैक्स एंड जो दोनों गेम्स ऑस्ट्रेलिया वाले गेम्स थे चेजिंग टीम ने जीते थे। तो अभी के लिए हमें यही अज्यूम करके चलना पड़ेगा कि हमें देखने को मिलनी चाहिए एक अच्छी बैटिंग ट्रैक, एज जनरली ऐसे मैचेस में Pitch Report हमें देखने को नहीं मिलती है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो ground dimensions 57, 62, 75, 74 and 70 metres and straight 63 and 68 metres. तो ज्यादा लंबी बाउंड्रीज आपको यहीं, यहाँ नहीं दिख रही। एंड ये है पिच की फोटो। एक्सपेक्ट कर रहे हैं यहाँ पे हम एक अच्छा मुकाबला। अब चलते हैं हम आज की फैंटेसी एंड Fantasy Team के पहले अगर आप ये गेम देख रहे हो इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया के गेम के पहले, तो याद रखिएगा एक 50,000 का फ्री कॉन्टेस्ट है यहाँ पे MyMaster11 पे, तो वहाँ पे जरूर साइन अप करिएगा। हमारा रेफर कोड है वहाँ पे FCP and 5,000 का फर्स्ट प्राइज है, आप पार्टिसिपेट कर सकते हो without any entry fee. And अगर उसके बाद भी देख रहे हो तो बहुत सारे बेनिफिट्स है जो मैं आपको आगे बताता हूँ। अब चलते हैं आज के गेम की तरफ। तो ये गेम होगा 4:30 Indian standard time and start करेंगे हम कीपिंग सेक्शन से। यहाँ पे ग्रांट रोलोफसन अब होंगे अवेलेबल, तो हो जाएंगे यहाँ से बेस्ट चॉइस। उसके बाद आप बैटिंग की बात करें तो सैरिल लर्वी यहाँ पे एक टेस्ट प्लेयर है साउथ अफ्रीका के एंड बहुत ही अच्छी चॉइस ये बनेंगे इस सेक्शन से। उसके अलावा David Miller not available, not in the squad. Marcus Ackermann एक ठीक ठाक पिक है and Raynard van Tonder, I think इन्होंने लास्ट गेम में एक बहुत ही अच्छी पारी खेली थी एंड टेक्निकली एक टाइट प्लेयर है, तो इन्हें भी डिस्कस करेंगे आगे, बट पहले चलेंगे ऑलराउंडर्स की तरफ। यहाँ पे जे जे स्मट्स एंड सेनुरन मुथुस्वामी वापस क्रूशियल चॉइसेस है, ऐसे टाइप के प्लेयर्स हैं जो आपको पूरे 10 ओवर्स डाल के दे सकते हैं एंड बैटिंग के साथ भी हैंडी कॉन्ट्रीब्यूशंस इनसे आ सकते हैं। सेम फॉर विहान लूप। अब यहाँ पे आपके पास जो बाकी दो चॉइसेस है, एथन बॉश, ये पहले बॉलिंग करते हुए डेफिनेटली मेरे टीम में रहेंगे, एंड दूसरे हैं एंडेल पेपलुकवायो। अब ये खेल रहे थे ऑस्ट्रेलिया के सामने सीरीज, वर्ल्ड कप स्क्वाड में भी सिलेक्टेड है, बट आज ही ये सुबह को न्यूज आई कि ये अभी भी ये जो डोमेस्टिक वनडे कप है ये खेलने वाले हैं एंड स्क्वाड में अनाउंस्ड है। अगर ये खेलेंगे ऑब्वियसली क्योंकि वर्ल्ड कप स्क्वाड में है तो इन्हें ज्यादा गेम टाइम देने की कोशिश की जाएगी। रुआन डी स्वॉर्ड भी यहाँ से एक पेसर है, ठीक ठाक थे, इंप्रेसिव लगे इन द लास्ट गेम, बिल्कुल आप कुछ टीम्स में इन्हें ट्राई कर सकते हो। बॉलिंग की बात करें तो केशव महाराज नॉट अवेलेबल, वापस यहाँ से Migael Pretorius and Duan Jansen होंगे आपके लिए की चॉइसेस। एंड मेरे हिसाब से यहाँ पे जो 8 पिक्स अब तक हमने किए ये होंगे हमारे lock picks, irrespective of whether the toss, irrespective of conditions. I think ये प्लेयर्स को आप बिल्कुल नहीं छोड़ सकते हो। अब जब हम बात करें लास्ट 3 पिक्स की, अगर डॉल्फिन्स पहले बॉलिंग करती है तो मैं जाऊंगा यहाँ पे डैरेन डुपरविलियन के साथ, वाइल अगर सेकंड बॉलिंग होती है इनकी तो प्रेनेलन सुब्रायन यहाँ पे एक बहुत ही अच्छी पिक है, एकदम स्टंप टू स्टंप डालते हैं एंड बहुत ही एक्यूरेट है। उसके अलावा जिन्हें आप कंसिडर कर सकते हो, वन बिटवीन बार्टमैन या Mangru based on whoever bowls first, as वापस ये दोनों ऐसे टाइप के प्लेयर्स हैं कि आके डेथ में आपको बहुत सारे विकेट्स लेके जा सकते हैं आपके लिए। तो अभी के लिए मैं इस सेक्शन में जा रहा हूँ विथ मंगरू। अगर पहले बॉलिंग आती है डॉल्फिन्स की तो मैं जाऊंगा with one from du Pavilion and Baartman. Batting section की बात करें तो अभी के लिए मैं जाऊंगा विथ रेनार्ड वैन टोंडर, उनका फॉर्म भी देखते हुए एंड साथ साथ ये भी देखते हुए कि काफी स्टेबल प्लेयर हैं तो फैंटेसी पर्सपेक्टिव से सेफ चॉइस बन सकते हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो I think J J Smuts अभी भी मेरे लिए टॉप कैप्टनसी चॉइस है एंड वाइस कैप्टनसी के लिए मैं जाऊंगा एंडल पेपलुकवायो के साथ। अगर सेकंड बॉलिंग करते हैं, फर्स्ट बॉलिंग करेंगे तो डेफिनेटली बन जाएंगे मेरे कैप्टन। तो काफी बैलेंस टीम यहाँ पे आपको देखने को मिल रही है। उसके अलावा जो फाइनल टीम्स एंड अपडेट्स होंगी वो आपको मिलेगी ऑन टेलीग्राम @fantasycricpro, तो वहां पे जुड़ना मत भूलिए। अब बात करेंगे जीएल ऑप्शंस की एंड उससे पहले रिमेंबर कि जैसे मैंने कहा MyMaster11 पे कुछ टॉप ऑफर्स है FCP यूजर्स के लिए। हमारा रेफर कोड जो है वहाँ पे 20% रियल कैश आपको मिलेगा यहाँ पे अप टू रुपीज थाउजेंड आपके फर्स्ट डिपॉजिट पे। तो अगर आप न्यू यूजर हो इस ऑफर का बिल्कुल आप फायदा उठाइए। वेल अगर आप ओल्ड यूजर हो फिर आपको मिलेगा 5% real cash plus iPhone 15 जीतने का मौका अगर आप हाईएस्ट डिपॉजिटर हो डे के। एंड ये ऑफर्स चलेंगे थर्टीएथ सितंबर तक, जब तक जीएसटी लागू होगा, तो उससे पहले इन ऑफर्स का भरपूर फायदा बिल्कुल उठाइए। अब चलते हैं आज के जीएल ऑप्शंस की तरफ। तो मेरे लिए यहाँ पे हाई सिलेक्ट ड्रॉपलेस बॉम्ब बनेंगे लेसीबा नगो पे। आई थिंक डिसेंट प्लेयर हैं, बट जिस टाइप के प्लेयर हैं थोड़ा टेक्निक उनका लूज है एंड साथ साथ में काफी रिस्क लेके खेलते हैं।
जो बन सकता है उनके फेवर के आउट से। एज आप देख सकते हो कि बहुत सारे अच्छे बॉलिंग ऑप्शन है इस मुकाबले में। Low select dark horse pick Eathan Bosch को बहुत लोग छोड़ के आएंगे, बट फर्स्ट बॉलिंग में फिर भी उन्हें बैक किया जा सकता है। एंड कर्विन मंगरू और ऑटनियल बार्टमैन वापस जो भी पहले बॉलिंग करते हैं, स्पेशली बार्टमैन, उनका जो यॉर्कर है बहुत ही ज्यादा शार्प है। Grand league captain vice captain की बात करें तो Migael Pretorius and Duan Jansen bowling first दोनों बहुत ज्यादा अच्छी चॉइसेस हैं, स्पेशली मिगेल प्रेटोरियस एज ये डेथ में डालेंगे, प्लस ये थोड़ी बहुत हिटिंग भी कर सकते हैं with the bat. Second innings में प्रेनेलन सुब्रायन, क्योंकि बहुत ही शार्प लाइन एंड लेंथ से डालते हैं। उसके अलावा suitable in both Smuts, Muthusamy and Loop. यहाँ पे फेलोक्वायो को मैंने ऐड नहीं किया है, थोड़ा लास्ट मिनट इन्फॉर्मेशन मिला था उनके इंक्लूजन पे, बट ऑब्वियसली फेलोक्वायो भी सूटेबल होंगे इन बोथ सिचुएशंस, इसलिए मैंने उन्हें अपने बेस टीम में भी वाइस कैप्टन बनाया था। एंड आई थिंक एक फ्रंट रनर होंगे वो भी फॉर कैप्टनसी। तो अभी के लिए यही है Grand League Options. उसके अलावा जो भी फाइनल अपडेट्स होंगी वो आपको मिलेगी at the rate fantasycricpro on Telegram and on Twitter, तो दोनों जगह जुड़ना मत भूलिएगा। Remember to sign up on MyMaster11. Exchange22 पे एक गेम नहीं है लाइव, बट अगर लाइव होगा तो उसका भी फाइनल अपडेट आपको यहीं पे दूंगा। रुपीज फिफ्टी रियल कैश आपको मिल जाएगा वहां पे on sign up, so don't forget to sign up with the link in the description of this video. And like always, अगर आपको कंटेंट पसंद आया, remember to like, comment, share and hit the bell icon ताकि आपको आगे के सारे वीडियोस के नोटिफिकेशंस आते रहें। Thank you so much for tuning in and thank you so much for all your support always. See you soon for another preview.